हर हर महादेप चैमातादी दोस्तों कैसे आप सभी भगवान वो लिनात की क्रपा आप और आपके पूरे परवार पे बनी रहें हाज रहें फिसे एक नया उपाई लेकर तो आज जो उपाई आपको बताने वाले हैं ये उपाई बहुत ही जादा महतपूर है ये उपाई गुरुज ने बताया है एक लोटा जल और रदराच से ये उपाई अगर आप कर लेते हैं तो आपके घर में जो समस्याई हैं वे हमेशा के लिए दूर हो जाती है तो ध्यान से जो मैं आपको बताने वाली हूँ एक एक बात हैं आपको ध्यान से सुननी है सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि ये जो उपाय है तीन व्रचों में से किसी भी एक व्रच के नीचे जा करके करना है देखें तीन व्रच कौन से हैं पीपल, वरगद और बेल व्रच ये तीनों ही देव व्रच हैं इनमें भगवान का साच्छात निवास होता है इसलिए इन तीनों ही व्रचों में से कोई एक व्रच अगर आपको मिलता है तो आप उसी के नीचे जाकर ये उपाय कर सकते हैं अगर आपके घर में धन की कमी लगातार बनी हुई है कोई काम बन नहीं पाता है बिवा इत्यादी में रुकाबटे आ जाती है नोगरी इत्यादी में सफलता प्राप्त नहीं होती है काम बनते बनते विगड जाते हैं तो ऐसा हमारे घर में तब होता है तब पित्र लचमी आती हैं तो आपके हर समस्या का समाधान होई जाता है घर में लडाय-जगड़े का होना भी पित्र दोस का कारड माना जाता है अगर आप पित्र दोसके प्रभाव से प्रभावित हैं इसका नेदान अबी तक नहीं किया है तो आपको इसका नेदान करना चाहिए उसके लिए बहुत ही सुंदर सा उपाय, पुझ गु देव द्वारा बता गया है जो ध्यान से आपको सुनना है गलती नहीं करनी है इसके लिए आपको एक पीतल का लोटा लेना है साफ स्वच्च लोटा लेना है ये जो उपाय में बताने वाली हूँ ये उपाय सोवर 10 वजे से 12 वजे के बीच में करना है वस गलती नहीं करनी है इस वाद का ध्यार रखना पीतल का लोटा ले कभी भी किसी वी दिन ये उपाय आप प्रारम कर सकते हैं पीतल का लोटा लेने के बाद उसे साफ स्वच्च करना है और उसमें सुद्ध जल भर के थोड़ा सा गंगा जल भर करके आपको रख लेना है और फिर एक चावल का धाना और आपको एक रुद्राच उसमें डाल देना है और ये जो लोटा आप तयार करेंगे इस लोटे को लेकर के अपने घर में रसोई घर में जाना है और जहां जल पीने का रखा होता है जहां मटका होता है जहां से आप जल पीते हैं जिस वर्तन में जल पीने का रखते हैं उस वर्तन के पास जाकर आपको ये लोटा रख देना है और ये लोटा कभी भी किसी भी दिन तयार कर सकते हैं और सुबह 10 वजे से 12 वजे के वीच में आप अपने रसोई घर में इस जल के पात्र को पीतल के लोटे को आपको रख देना है और फिर आपको उस लोटे के ऊपर आपको एक प्लेट रख देनी है प्लेट रखने के बाद उसके पास में आपको एक घी का दीपक जलाना है और ये दीपक में आपको लंबी वादी का प्रयोग करना है लोटे के उपर जो भी ये उपाय कर रहा है वह व्यक्ति अपना सीधा हाथ रखकर घर में होने वाली जो भी समस्या हैं उन सभी समस्याओं का एक एकर के इसमरड करें और पित्रों का नाम लें अपना नाम और गोत्र बोलें और फिर आपको उस लोटे के उपर ही हाथ रखकर बोला है कि मैं इस गोत्र से हूँ मेरा नाम यह है और मेरे पित्रगड आप सभी से निवेदन हैं कि मेरे घर में साधी विवान नहीं हो पा रहे हैं रुकावटे आ रहे हैं तो यह काम संपन हो मंगल कार रहे हो नौकरी इत्यादी में बच्चे सफल हो और घर में तरक्की हो लचमी नहीं आ रहे हैं लचमी आए और आप हमीशा प्रसन मुद्रा में मेरे घर में विराज मार रहे हैं और भगवान की जो मैं पूजा करता हूं या करती हूं वो सफल नहीं हो पा रही है तो वो जो पूजा मैं भगवान की करती हूं वो भगवान तक ईस्वर तक मौचे ऐसा मेरे घर में कुछ करें जिससे मेरे हर कार्य बनते ही चले जाए ऐसे आपको अपने मन में जो भी चा उन सभी को ऐसे बोल करके आपको उस लोटे के उपसे अपना हाथ हटा लेना है और उस लोटे को वहीं पर रखे रहने देना है और फिर सुवे तो आप दीपक जलाएंगे साम के समय उसी लोटे के जल के पास में आपको एक दीपक जला दीना है और लंबी बाती का दीपक गी का दीपक जलाना है दूसरे दिन पूरी रात्री ये जो लोटा है रखे रहने दे क्योंकि आपने कई बार देखा होगा कि घर में क्या होता है कि रात्री के समय बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं घर में कई सदस ऐसे होते हैं जिनको भूंक लगती है वे खाना खाने बैठ जाती तो यह एक तरह से पित्रों का असांत रहना यानि जब पित्र असांत मुद्रा में हमारे घर में रहते हैं तो ऐसी स्तती बन जाती है कि रात्री में भूक लगती है या जल पीते हैं तो आप इसी के लिए उपाय करेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो लोटा है वो हाथ रखक फिर से वही सारी बात हैं बोलनी है जो भी आपकी परिशानिया है वो सब बोलनी है और फिर आपको वहां पर एक घीखा दीपक जला देना है और जैसे ही आप दीपक जलाएंगे और अपना हाथ रखक सारी बात हैं बोलेंगे तो आप वहां से हट जाएंगे दी देर जलने दें और जैसे दीपग भुज जाता है सांत हो जाता है तो जो लोटा जल है उसको उठा करके साम के समय दूसरे दिन साम के समय किसी भी पीपल वरच्च के पास में या फिर आपको वेल वरच्च के पास में वरगत के पास में वरगत वरच्चो उसके पास में चले जाना हैं अगर देखे आप आसपास कोई ऐसा व्रच है जहां पर पीपल है या कोई कुछ भी मतलब बेल व्रच है वर्गत का है और आप बहां जाना नहीं चाहते कि लोग क्या कहेंगे या कुछ भी तो आप मंदर में चले जाएं मंदर में आसानी से ये व्रच मिल जाते हैं मंदर में जाने के बाद जो लोटा जल ले कर गए है जो जल आपने रखाता उस जल को उस पीपल की जड में समर्पित कर देना है समर्पित करने के बाद अपनी चाह को फिर से बोलना है पित्रों का इसमर्ड अपना नाम गुत्र बोलना है और फिर आपको करना क्या है कि जो लोटा है उसमेंसे जो रुद्राच है वो नीचे मतलब जमीन पर आ जाएगा तो रुद्राच और उसी इस्थान की एक चुटकी मिट्टी आपको लेनी है और उसे लेकर अपने घर आ जाना है रुद्राच को आप अपने पूजा इस्थाल में रख दे या धर रखने वाले मतलब सुरच्छित आपको रख देना आप चाहें लाल वस्तर में बांद कर भी घर के जो पूजा मंदर है वहाँ पर लटका सकते हैं रख सकते हैं और जो मिट्टी है उसको भी आपको रख देना है ये क्रिया एक बार कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं ये नहीं कि कोई चरत हैं तो कभी भी कर सकते हैं साल में सिर्फ एक बार करना होता है और ये जो क्रिया होते हैं सिर्फ एक साल के लिए मानने होती है दूसरे साल आपको फिर से यही क्रिया करनी होती है एक साल तक आपके जो पित्रगड़ है वह आपके घर में असांत नहीं रहेंगे और आपके जो बिगड़े कार्य हैं वो पुना बनने प्रारम हो जाएंगे पित्रसांत हो जाएंगे प्रशन होंगे और आपके हर कार्य में आपका सहयोग करेंगे बस इतना कार्य आपको करना है उमीद है कि उपाय बहुत अच्छे से आप लोगों को समझा गया होगा वीडियो पसंद जरूर करने और कमेंट वोक्स में ओम नमस्य वाई अवसे लगने कोई भी ऐसी समस्या हो जिसका समाधान चाहिए तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में ओम नमस्य वाई हरी ओम दोस्तों